Hello everyone, I hope you all doing good. Friends, आज से हम लोगों का जो है bookrevie का जो है सेशन स्टार्ट हो चुका है और हम लोग जो है आपसे एक Give Away पर संडे करने वाले हैं हर संडे में, जिनका भी कमेंट सबसे बेहतर होगा उस बुक को लेने के लिए तो उनको जो है वो Give Away कर दिया जाएगा। Give Away का पॉलिसी आपको पहले से पता है कि कैसे उस चीज़ों को Give Away किया जाएगा। उसके लिए बहुत ही सिंपल नियम है, आपको करना कुछ भी नहीं है। सिंपली जो बुक के बारे में आज बताने वाला हूँ आपको, उसके लिए आपको कमेंट करना है। अच्छा, बहुत सारे लोग कमेंट नहीं करते, I don't know यार कमेंट क्यों नहीं करते या बुक क्यों नहीं पढ़ना चाहते हैं या क्यों, I don't know. But अगर आपको रियल में जीवन में या लाइफ में कभी ग्रोथ पाना चाहते हैं या आप बहुत अच्छे लेवल पर जाना चाहते हैं, फ्रेंड्स मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मुझे कमेंट करें मेरे बॉक्स में जाकर, मेरे और इस पर यूट्यूब पर जाकर, बट आपको मैं ये हंड्रेड परसेंट मैं अपनी तरफ से ये सजेस्ट करूँगा कि आप बुक रीडिंग ज़रूर करें, क्योंकि सब लोग को पता है कि जब तक हमारे अंदर स्किल नहीं होगा, जब तक हम कोई चीज़ें सीखेंगे नहीं, तब तक हमारा जो हम सोच रहे हैं, जो भी चीज़ें जहाँ तक भी हम पहुँचना चाह रहे हैं, वो अचीवमेंट नहीं होगा। मैंने ये ऑलरेडी ये गलतियाँ कर रखा है। मैं पहले बहुत ज़्यादा जो है पैसे के पीछे भागा करता था, सोचता था कि पहले कैसे आएगा, ये कैसे होगा यार, लेकिन जो सक्सेस, जो सफलता है वो हमेशा से यही डिमांड करती है, पहले लर्निंग देन अर्निंग। तो कोशिश करें अच्छे बुक्स को पढ़ने के लिए। जो आज मैं बुक का Give Away करने वाला हूं, अगर आपको वो चाहिए तो आप सिंपली कमेंट करना है और उस कमेंट को हमारे इंस्टाग्राम पर जाकर जो है डीएम करना है। बहुत ही सिंपल है, जिनका भी बेस्ट कमेंट होगा वो उनको जो है बुक जो है Give Away कर दिया जाएगा। और जो नेक्स्ट संडे आएगा उसमें मैं जो है विनर के बारे में भी बता दूंगा कि जो हमारे ये जो आज का जो Give Away था उसका विनर कौन थे। सो फ्रेंड्स, मैं आपका टाइम बहुत ज़्यादा नहीं लूँगा और आज हम जो है अपने बुक का जो आपको समरी बताने वाला हूँ। बेसिकली मैं इसके बारे में बहुत ज़्यादा ये चीज़ें एकदम प्रोफेशनली समरी या तो फिर हम इसे कह लें कि इसका रिव्यू नहीं देने वाला हूँ, मैं अपना इसमें एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ। जो हमारी आज की बुक है Think and Grow Rich, सोचिए और अमीर बनिए। और बेसिकली ये फ्रेंड्स रियली में ये बुक सोचिए और अमीर बनिए एकदम परफेक्ट नाम इसका दिया गया है। ये बुक आपको क्यों पढ़ना चाहिए, इसमें क्या चीज़ें हैं, मैंने इसे जब पढ़ा तो रियली में बहुत ज़्यादा मेरे अंदर चेंजिंग आया। और ये जो मेरा बुक है, ये Think and Grow Rich, ये रियली मुझे बुक्स पढ़ने में इंटरेस्ट लाया कि मुझे ऐसा मुझे पहले कभी भी नहीं था कि मैं जाकर बुक पढ़ूँ, जाकर जो है बहुत सारी बुक्स का जो है समरी ये एंड ऑल that सारी चीज़ें, ठीक है। जब मैंने इस बुक को पढ़ा तो मैंने डिसीज़न लिया कि इसको एटलीस्ट तो थ्री टाइम्स पढ़ना ही चाहिए। तो मैंने ऑलरेडी जो है इसे टू टाइम्स पढ़ लिया है और मुझे इतना बेहतरीन लगा इसके सारे टॉपिक्स एकदम, जब आप काम करोगे उन सारे चीज़ों के लेकर जब आप अपने लाइफ में आप प्रोग्रेस वाले फेज में रहोगे, रियली में आप मेहनत करोगे और इस बुक को आप पढ़ोगे तो आप अपने आप को कोरिलेट कर पाओगे कि रियली में ये बुक जो है, जो भी चीज़ें इसमें लिखा गया है वो सच में वाकई में काम करता है। फ्रेंड्स, ये बुक आपको क्यों पढ़ना चाहिए, मैं सबसे पहले तीन बेसिक आपको पॉइंट इसके बारे में बता दूं। ये बुक इसलिए आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि जो इन्हें गाइड करने के, जो Napoleon Hill ने जो बुक लिखे हैं think and grow rich, इनको जो गाइड किए थे वो पूरे उस टाइम के वर्ल्ड के सबसे रिचेस्ट पर्सन थे एंड्रयू कार्नेगी। एंड सेकेंड जो पॉइंट है क्यों आपको ये पढ़ना चाहिए बुक, क्योंकि इस बुक के पीछे 20 इयर्स का रिसर्च किया गया। पूरे 20 साल इस बुक को लिखने के लिए जो है पूरा Napoleon Hill ने अपनी पूरी एक्सपीरियंस, पूरे इंटरव्यूज से लेकर सारे चीज़ें 20 इयर्स इस बुक को लिखने में उन्होंने लगाया है। थर्ड जो पॉइंट है, आपको ये क्यों पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो ये बुक बना है फ्रेंड्स, जो उस टाइम के सबसे रिचेस्ट 500 पर्सन थे, उन सारे का इंटरव्यू लेकर और उनके थॉट प्रोसेस को, उनके जो रिच बनने की क्या-क्या प्रक्रिया रही, क्या-क्या चीज़ें उन्होंने किया जिसके कारण वो अमीर बन पाए, उन सारे चीज़ों के बारे में इसमें डेप्थ में दिया गया है। सो फ्रेंड्स, मैं आपको सजेस्ट करूंगा, हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप प्लीज़ आप कहीं से भी इसका पीडीएफ भी मैं ऑलरेडी भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। और अगर इसका Give Away चाहिए आपको तो प्लीज़ कमेंट कर ले, मैं ये एक लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट ये तो बुक आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। और अगर आप उन दोनों में से आप चाहते हैं कि नहीं मुझे Give Away में से मतलब नहीं मिल पाया या ये बुक आपको नहीं मिल पाया, फिर भी आप थोड़ा सा इन्वेस्ट करें, इन्वेस्ट योर सेल्फ। आपने बहुत बहुत बार सुना होगा कि आप अपने आप पर इन्वेस्ट करें, अपने आप पे इन्वेस्ट करें। That means ये नहीं कि आप जो है पाँच हज़ार, पचास हज़ार, पाँच लाख इस टाइप की चीज़ें इन्वेस्टमेंट की आपसे बात कही जाती है। आप छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट करें। फॉर एग्जांपल, ये बुक कितने की है, बस 180 या 200 के अप्रॉक्स में ये मुझे मिला था, इस पर प्राइस जो है 250 के लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप दो सौ, अढ़ाई सौ रुपया, तीन सौ रुपया, पाँच सौ रुपया जो है खर्च करके आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करना शुरू करें। और knowledge से बेहतर जो आप रीडिंग करेंगे उससे बेहतर जो है इन्वेस्टमेंट आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता है। सो फ्रेंड्स, इसका कुछ मैं आपको पॉइंट्स आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। फॉर एग्जांपल, जैसे कि जो है इसमें बहुत अच्छी एक लाइन लिखी हुई है जो मैं आपको बताना चाहूँगा। अब फ्रेंड्स, इसमें जो एक बहुत अच्छा सा कोटेशन लिखा हुआ है, इंसान का मस्तिष्क जो सोच सकता है और जिसे यकीन कर सकता है उसे वह हासिल कर सकता है। बेशक एकदम ये पॉइंट मैंने फील किया है। और आप भी कभी छोटे-छोटे चीज़ों को आप कभी सोचो कि आपने जो सोचा है जो उसके पीछे, that means ये नहीं कि आपने सोच लिया हो गया that's it, नहीं, आपको जो है उसके पीछे वर्क भी करना होगा। उसके लिए कैसे चाहिए, पूरा रोड मैप बनाना होगा, कब चाहिए, इन सारे चीज़ों को जो है प्रॉपर तरीके से आपको करना होगा। Then जाकर जो ये जो कोटेशन है, इंसान के मस्तिष्क जो सोच सकता है और जिससे यकीन कर सकता है उसे वो हासिल कर सकता। और ये बिल्कुल फ्रेंड्स, ये सौ परसेंट मैं अपने फीलिंग्स और जो मैंने अचीव किया है उसके जो है मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर मैं ये कह सकता हूँ जी बिल्कुल यह जो कोटेशन है एकदम परफेक्ट है। मैं बहुत दिनों से सोच रहा हूँ कि मैं ये करूँ, ये करूँ, ये करूँ, उसके ऊपर मैं फिर प्लान किया, उसके ऊपर बनाना स्टार्ट किया और हंड्रेड परसेंट वो अचीवमेंट मिलता है। आप खुद ही सोच लो ना कि मुझे एक कुछ भी छोटा सा एक सोच लो कि मुझे एक लैपटॉप खरीदना है। अब लैपटॉप खरीदना है, क्यों खरीदना है, कब खरीदना है, उसके पीछे सोचने लगो, देखो आपको बहुत सारे लैपटॉप उस टाइप के नज़र आने लगेंगे आसपास में। आप सोचो कि मुझे जो है इस टाइप की एक गाड़ी परचेज करनी है, इतने डेट में करनी है, ये सारी चीज़ें हैं। आप देखोगे क्या आपको वो बार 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 जो है वही गाड़ी आपके सामने आने लगेगा, दिखने लगेगा। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं बिल्कुल कि आप जो सोच सकते हैं वो आप कर सकते हैं। ठीक है, एक और मैं आपके सामने कोटेशन पढ़ता हूँ इसका, मस्तिष्क की कोई सीमाई नहीं है, मस्तिष्क की कोई सीमाई नहीं है सिवाय उसके जिसे हम मान लेते हैं। और इसे आप बहुत बार सुने होंगे, संदीप महेश्वरी जो हमारे सबसे फेमस मोटिवेशनल स्पीकर हैं, उनके बारे में तो सब लोग जानते हैं। ठीक है, उन वो बार बार इन सारी चीज़ों को रिपीट करते हैं कि मस्तिष्क की कोई सीमाएं नहीं है सिवाय उसके जिसे हम मान लेते हैं। गरीब और अमीर दोनों ही विचार की संतानें हैं। आप गरीब हो अमीर हो ये मैटर नहीं करता है, आप कितना एज है क्या है ये मैटर नहीं करता है। मैटर ये करता है कि आप किस तरीके से जो है अपने आप को ग्रो करना चाहते हो, आप सोचते किस लेवल से हो, आपकी थिंकिंग क्या है, आपकी ग्रुप्स क्या है, आप कौन से वीडियोस देखते हो, ये मैटर करता है। ठीक है, तो ये जो हमारी जो दिमाग है, जो हमारी ब्रेन है, हमारी जो मस्तिष्क है, ये बहुत ही बड़ा सुपर कंप्यूटर है। और आप जो सोचना ही है, आपने बहुत बार सुना है ये वाले भी कोटेशन कि जब आपको सोचना ही है तो सबसे बड़ा सोचना, और बिल्कुल कि एटलीस्ट यार चलो ठीक है हमने सोच लिया कि कमाना है सौ करोड़ रुपए कमाना है, तो सोचेंगे ना भाई कि सौ करोड़ कमाना है, ठीक है ठीक है मान लेते हैं सौ करोड़ नहीं कमा पाएंगे यार, अस्सी करोड़ कमाएंगे, पचास करोड़ कमाएंगे, दस करोड़ कमाएंगे, एक करोड़ कमाएंगे, एटलीस्ट वो थिंकिंग सबसे पहले आपको लाना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, कोई भी चीज़ अगर हम बात करते हैं कि उन्हें कोई भी बिल्डिंग अगर बनाना हो तो उसके लिए जो है हमें कितनी बार बनाने की ज़रूरत होती है, उसे तीन बार बनाना होता है। एक बार तो पहले ब्रेन में बनाना होता है, फिर उसे जो है नोट पर बनाना होता है स्ट्रक्चर में, देन वो जाकर वो बिल्डिंग रेडी होता है। ऐसा थोड़े ना होता है कि बिल्डिंग हमने सो अथी कर लिया बनाना स्टार्ट हो गया। पहले उसे हमें ब्रेन में सोचना होता है कि किस टाइप की हमें बिल्डिंग, कार हमें अथी करना है, कस्टमाइज करना है, बनाना है। तो ऑलरेडी आप खुद भी सोचो, अगर आप जो भी चीज़ें चाहते हो, जिस तरीके से चाहते हो, ऑलरेडी पहले माइंड में आप सोचते हो कि हमें ये चीज़ें चाहिए, देन आप जो है उसके पास जाते हो, फिर उसे परचेज करते हो। तो हर चीज़ों के लिए ये प्रोसेस है। तो फ्रेंड सोचना स्टार्ट करें, जो भी आप करना चाह रहे हैं, आप ऑनलाइन ही कुछ भी करना चाह रहे हैं, आप एक दिन काम करने से नहीं होगा, मेहनत आपको काम करने से नहीं मिलेगा। बहुत लोग बोलते हैं मैंने तो काम किया, मैंने तो काम किया, ये किया वो किया। आपको मेहनत करने से जो है सक्सेस नहीं मिलेगा, काम करने से सक्सेस नहीं मिलेगा, आपको लगातार काम करने से जो है सक्सेस मिलेगा। सो, आप काम करें, लगातार काम करें और जो भी चीज़ें करें उसको जो है सोचे, उसका रोड मैप बनाएं। ये सारे चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि मैंने इस बुक से सीखा था। और जो मैं कुछ और भी चीज़ें अगर मैं आपको बताना चाहूँ जो मुझे बहुत अच्छा, ऐसे तो सारी बुक ही रियली वाकई में माइंड ब्लोइंग है फ्रेंड्स। आप जब एक बार पढ़ोगे ना तो आपको लगेगा, और पढ़ना मतलब थ्रूली रीड नहीं करना है, थोड़ा पढ़ो, एक चैप्टर पढ़ो, उसे फील करो कि रियली में ये बुक जो है वो है भी जो बता रहा है, अपने आप को उसके साथ कोरिलेट करो, ये बुक के साथ अपना एक बहुत अच्छा सा फ्रेंडशिप बना लो, देन आप देखना क्या रिजल्ट आपको मिलेगा, माइंड ब्लोइंग। ठीक है, तो हम जो कुछ पॉइंट्स और आपको मैं बताऊं तो अगर वो कुछ इस तरीके से है फ्रेंड्स, जो इसका आठवां लेसन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टाल मटोल करने की आदत। बहुत सारे लोग ऐसा होता है ना कि डिसीजन नहीं ले पाते हैं कि हमें करना क्या है, कैसे करना है, कब करना है, उनको रोड मैप ही नहीं मिल पाता है। एक्चुअल में आप जब देखोगे ना कि क्या है कि एजुकेशन वाली चीज़ें जब हमेशा से ये होता है कि आपको देख लेना जो अच्छे चैनल होंगे उस पर बहुत ज़्यादा व्यूज़ नहीं जाएंगे, और वहीं पर देखो ये वाले कॉमेडी वाले देखो या कुछ ऐसे चैनल्स को देखो, देखो कैसे व्यूज़ आते हैं। तो थॉट्स जो है, आप अपने जो थॉट्स हैं, आप अपनी टाल मटोल, क्या होता है कि हम लोग आ, काम करने के लिए कुछ और सोचते हैं, मोबाइल पकड़ लेते हैं, इंस्टाग्राम बस स्क्रॉल करते जा रहे, स्क्रॉल करते जा रहे, स्क्रॉल करते जा रहे। अभी तो और शॉर्ट वीडियो का जो ये महामारी <laughs> आया है, ठीक है, अब I am joking just, ठीक है, आप जो है आप क्रिएटर साइड से सोचो ना, ठीक है, आप क्रिएटर क्यों नहीं बन रहे हो? फिर आप सोच लिए कि ठीक है हमको बनना है, हमें वीडियोस बनाने हैं, लेकिन उसके लिए आपके पास प्रॉपर प्लान नहीं होते हैं, आप उसे टाल मटोल करने लगते हैं। आपने सोच भी लिया, प्लान भी बना लिया, फिर उसके लिए हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है, टाल मटोल, हमें बहाने बनाने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताऊंगा, मैं एक जो है कल आपको वीडियो आपके सामने लाऊंगा, वो देखना, मैं वो हंड्रेड परसेंट मैं वो वीडियो बनाऊंगा। जब मैं साढ़े तीन साल पहले जब मैं अपना एक यूट्यूब पर वीडियो बनाया था, जनरली मैं यूट्यूब में सक्सेसफुली नहीं हूँ, बट फिर भी मैं उसके बारे में जो है थोड़ी सी स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करूंगा श्योर, क्योंकि वो मुझे, मैंने अभी हाल में उस वीडियो को देखा, काफ़ी ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिला। और उस वीडियो को देखना साढ़े तीन साल बाद कि क्या रीज़न रहा, क्यों मैं उसके जो है सक्सेसफुल नहीं हो पाया, वो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो बेसिकली मैं आपको जो है टू दी पॉइंट पर आते हैं, आपको टाल मटोल नहीं करना है। टाल मटोल की हमने ये डिसीजन ले लिया, ये करना है, दिस दैट वो नहीं, बस आपने ले लिया डिसीजन, बस दैट्स ऑल, बस आप अब काम करना स्टार्ट करो। आप ये नहीं सोचो कि हमारे पास वो नहीं है, ये नहीं है, बहाने बनाने के बहुत सारे तरीके हैं। मुझे जो ये बुक के सबसे लास्ट पेज जो बहुत अच्छे लगे थे, थ्री हंड्रेड फाइव, तीन सौ पाँच पेज नंबर, उसमें बहुत सारे पचपन प्रसिद्ध बहाने के बारे में बताया हुआ है। और जनरली आप खुद भी सुनते होगे, आप खुद भी ये चीज़ों को मानते होगे। जैसे कि आपको अब कुछ भी स्टार्ट करना है कि मुझे जो है आप blogging स्टार्ट करना है या ऑनलाइन कुछ चीज़ें स्टार्ट करनी है या कुछ भी आपको study स्टार्ट करना है तो उसके पीछे जो है लोग बहुत इतने सारे अति बना रखे हैं, बहाने बना रखे हैं, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास लैपटॉप नहीं है, मेरे पास इंटरनेट नहीं है, मेरे पास ये नहीं है। यार बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो स्टॉक पर जाओ उसमें बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं और उस पर कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसके लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं आए हैं। आपको मोटिवेशन की बहुत लंबे टाइम की ज़रूरत नहीं है। आप जो काम करना चाह रहे हो, जो भी चीज़ें आप सोच रहे हो, वही आपके लिए सबसे बड़ा मोटिवेशन है। अगर आपको मोटिवेट ही होना है तो सिंपली जाएं जो स्टॉक पे आराम से वीडियो देख लें, दस पाँच टी डी एक्स पर जाएं, आराम से जो है दस पाँच वीडियो देख लें। और आपको अगर कोई ऐसा बंदा नज़र आता है जिसके पास ऑलरेडी बहुत सारे पैसे होते हैं और ऑलरेडी वो सक्सेसफुल हो जाता है, तो मुझे बता दें, मैं भी जो है काम करना बंद कर दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, आपको काम करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। हर लोगों के लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, आपको उस प्रॉब्लम से निपटना पड़ेगा। ठीक है, तो वो चीज़ें जो है लगातार करते रहे, बहाना ना बनाए। बहुत सारे बहाने बनाने की चीज़ें हैं इसमें, जैसे कि कुछ है, कुछ बहाने ऐसे हैं, अगर मेरे पास पैसा होता तो, तो क्या उखाड़ लेते बता दो, कुछ है ऐसा कर लेते कि मैंने ये, ठीक है, आप कुछ ऐसा प्रूफ करके बता सकते हो कि अगर मैं पचास हज़ार मिल जाए, एक लाख मिल जाए तो क्या कर सकते हो? कुछ नहीं कर सकते हो विदाउट स्किल। मैं आपको ये सौ परसेंट गारंटी के साथ बता रहा हूँ। ठीक है, आपके पास स्किल होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और बहुत सारे ऐसे काम हैं जिसे लोग ने एकदम जीरो से स्टार्ट किया और उसे बहुत बड़े लेवल पर पहुंचाया है। ठीक है, कुछ ऐसे बहाने और भी प्रसिद्ध बहाने, अगर मेरे पास अच्छी शिक्षा होती तो, यार बहुत सारे लोग तो हैं ना, इतने सारे लोग हैं कि जिनके पास डिग्री नहीं है, जिनके पास अच्छी शिक्षा नहीं है, लेकिन वो सक्सेसफुल है ना। अब डिग्री, बहुत सारे लोग तो ये भी मानते हैं कि डिग्री है तभी शिक्षा है। यार स्किल और आपके पास जो knowledge है वो शिक्षा है। और आज के डेट में तो हंड्रेड परसेंट ये चीज़ें हैं कि आपके पास अगर knowledge है तो वैल्यू है, अगर आपके पास नहीं है तो कोई वैल्यू नहीं है आपके पास। अभी देखो ना, इंडिया के पास हजारों लोगों के पास, लाखों लोगों के पास जो है एकदम डिग्रियां पड़ी हुई है, करोड़ों लोगों के पास जो है ग्रेजुएशन की तो फलाना ढिमकाना बहुत सारे डिग्रियां हैं, लेकिन क्या डिग्रियां का अचार डालोगे? उसे आपको इम्प्लीमेंट करना आना चाहिए, उसके लिए स्किल आपके पास होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अपने अंदर जो है स्किल डेवलप करें, बहाने ना बनाए। ठीक है, कुछ और भी, अगर हमारा मेरा स्वास्थ्य अच्छा रहता, हम ये हेल्दी रहते हैं। यार देखो ना, अभी कितने सारे पैरा ओलंपिक में अभी जो है गोल्ड मेडल, ब्रॉन्ज मेडल ये सब जीत रहे हैं। आप तो एटलीस्ट आपके पास क्या है कि हाथ पैर सही सलामत है, आप उनसे भी बेकार हो क्या? और वो जब अपने देश का नाम रोशन कर रहे हैं, इतने सारे गोल्ड मेडल्स, ये ब्रॉन्ज मेडल, सिल्वर मेडल ला रहे हैं, तो आप क्यों नहीं कर सकते हो? Why not you?
ये बात है, चीज़ें स्टार्ट कीजिए। और I hope कि फ्रेंड्स वीडियो लंबा ना हो जाए, हम लोग यहीं पर जो है एंड करेंगे अपने वीडियोस को। और अगर आपको हमारे ये जो अच्छे लग रहे हैं, हमारे जो ये सीज़न हमने स्टार्ट किया है every_sunday_give_away, आपको अच्छे लग रहे हैं तो आप अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर आपको इस बुक का जो है Give Away चाहिए तो आप अपना कमेंट डालें क्यों आपको जो है ये बुक्स चाहिए। और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जल्द ही और उसमें अनाउंसमेंट करेंगे कि कौन जो है इस बुक के विनर रहे हैं। Thank you so much, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.